नमस्कार, kumar Astro Science में आपका स्वागत है मेरे एक नए वीडियो के साथ। आज मैं आपको मेन entrance के लिए बेस्ट डायरेक्शन के विषय में बतलाऊंगा। अब तक आप अब तक की वीडियोज़ में आपने देखा कि सबसे पहले हम किसी भवन या फैक्ट्री, ऑफिस इत्यादि के निर्माण के लिए किस प्रकार भूमि चयन करते हैं। भूमि चयन करने की विधियाँ मैंने आपको बतलाई। उसके पश्चात हमने ब्रह्मस्थान ज्ञात किया। ब्रह्मस्थान ज्ञात करने के बाद हमने मैग्नेटिक कंपास की सहायता से चार direction east west north south ज्ञात किया। उसके पश्चात अगली वीडियो में हमने चार से आठ डायरेक्शन निकालने के लिए आपको बतलाया। उसके बाद की जो वीडियो है उसमें हमने आठ के आठ डायरेक्शन से सोलह डायरेक्शन ज्ञात करने के विषय में बतलाया। देखिए, डायरेक्शन को तो हम देवता, यक्ष, गंधर्व, राक्षस इत्यादि के अनुसार बत्तीस डायरेक्शन में डिवाइड करते हैं, परंतु वो बहुत टिपिकल हो जाएगा, इसलिए मैं उसे यहाँ पर ड्रॉप कर रहा हूँ क्योंकि वो आपकी समझ में ना आए, इससे अच्छा कोई फ़ायदा नहीं है, आप उसमें उलझ के रह जाएं। इससे अच्छा है कि हम अभी सोलह डायरेक्शन पे काम करते हैं। आने वाले वीडियो में मैं उसके विषय में आपको बतलाऊंगा कि किस प्रकार हम बत्तीस डायरेक्शन निकालते हैं और उसे यूज़ करते हैं। देखिए, निकालने का तो वही तरीका है जो मैंने अभी पहले आपको बताया कि चार डायरेक्शन ज्ञात की। चार डायरेक्शन ज्ञात करने के बाद हमने उन्हें 90 डिग्री पर दो हिस्सों में डिवाइड किया। दो हिस्सों में डिवाइड करने के बाद एक एक जोन को जो डायरेक्शन है उसके जो कोण बने हैं उन्हें डिग्रियों को हमने 50-50 दो पार्ट में डिवाइड कर दिया। उसके बाद अगर हम बत्तीस डायरेक्शन निकालना चाहते हैं तो जो हमने लास्ट वीडियो में 22.5 डिग्री की कोण बना कर के जो डायरेक्शन निकाली थी, उस कोण को हम 11.12 के रेशो में भाग करके आप उसे आगे की डायरेक्शन निकाल सकते हैं। पर अभी मैं आपको मेन entrance के विषय में बतलाऊंगा। मेन entrance के लिए बहुत सारी चीज़ें हैं जो हमें ज्ञात करनी होती हैं। तो चलिए शुरू करते हैं हम कि मेन entrance का कौन सी डायरेक्शन में मेन entrance लगाने का क्या बेनिफिट होता है। तो जो हमने पहले मैप लिया था हम उसी मैप को यूज़ करते हैं, उसमें हमने डायरेक्शन निकाली हुई थी। सबसे पहले हम ईस्ट डायरेक्शन की बात करते हैं। ईस्ट डायरेक्शन जो है यह धन का द्वार है, यश का द्वार है। इस डायरेक्शन से आपको धन, यश, राज्य में सम्मान, मान सम्मान ये सब प्राप्त होते हैं। अगर आप इस डायरेक्शन में अपने भवन का मेन entrance लगाते हैं तो आपको धन, यश, मान सम्मान, राज्य से सही प्रकार की सपोर्ट इत्यादि प्राप्त हो, सब होती रहेंगी।
अगर आप अपने घर का मेन entrance वेस्ट पे लगाते हैं तो वेस्ट पे जो entrance होता है उसे मकर द्वार कहते हैं। मकर द्वार जो है आपको विशेष मेहनत करने पर, विशेष प्रयत्न करने पर फल देने वाला, अधिक मेहनत करने के पश्चात आपको उन्नति प्रदान करने वाला द्वार गिना जाता है। और कहने का तात्पर्य यह है कि अगर वेस्ट में आपके घर का entrance है तो आपको कड़ी मेहनत करने के पश्चात ही उसका रिजल्ट प्राप्त होगा और अधिक मेहनत के बाद ही आपके कार्य सिद्ध हो पाएंगे। अब अगर हम बात करते हैं नॉर्थ डायरेक्शन की, तो नॉर्थ डायरेक्शन जो है वहाँ पर अगर आप द्वार लगाते हैं तो उसे कुबेर द्वार कहते हैं। कुबेर द्वार ये बहुत ही शुभ द्वार माना जाता है। अगर आप अपने भवन या का मेन entrance नॉर्थ डायरेक्शन में बनाते हैं तो यहाँ पर आपको धन, यश, मान सम्मान इत्यादि प्राप्त होते हैं। अगर हम साउथ डायरेक्शन की बात करें तो साउथ डायरेक्शन को पर जो द्वार लगाया जाता है उसे यम द्वार कहते हैं। यम द्वार से ही आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जो यम द्वार है वो किस प्रकार का होगा। यम द्वार स्त्रियों के लिए दुखदायी होता है और पुरुषों के लिए भी उसमें कोई ज़्यादा लाभदायक चीज़ें नहीं देखी जाती। vastu के अनुसार अगर आप डायरेक्शन, सबसे बेस्ट डायरेक्शन में द्वार के विषय में अगर बात करें तो सबसे बेस्ट डायरेक्शन होती है नॉर्थ डायरेक्शन, जिससे हमें धन, यश, मान सम्मान ये सब चीज़ें प्राप्त होती रहती है। सेकंड नंबर पे हम अगर डायरेक्शन को लेंगे तो नॉर्थ डायरेक्शन को लेंगे। नॉर्थ डायरेक्शन भी हमें मान सम्मान, पब्लिक लाइफ, पब्लिक से रिलेशन, रिलेशन इम्प्रूवमेंट करना, सोशल कनेक्टिविटी बनाना, ये सब चीज़ें हमें देती है। इसी प्रकार अगर हम थर्ड नंबर पर रखेंगे तो हम थर्ड नंबर पर वेस्ट डायरेक्शन को रखेंगे, जिसमें कार्य तो सिद्ध होते हैं परंतु कड़े परिश्रम के पश्चात आपके कार्य सिद्ध होते हैं। और इसी तरह अगर हम साउथ डायरेक्शन की बात करें तो साउथ डायरेक्शन को हम फोर्थ नंबर पर रखेंगे कि फोर्थ नंबर पे अगर किसी को बनाना है तो फोर्थ नंबर की डायरेक्शन आप साउथ डायरेक्शन बना सकते हैं। देखिए, vastu के अनुसार कोई भी डायरेक्शन बुरी नहीं है। अपने अपने जन्म कुंडली या अपनी डेट ऑफ बर्थ के अनुसार आप अपने भवन का मेन entrance बना सकते हैं, क्योंकि आजकल का जो युग है वो एडवांस हो चुका है, टेक्नोलॉजी बहुत ऊपर तक जा चुकी है। टेक्नोलॉजी के बेस पर अगर हम अपने भवन को अपनी डेट ऑफ बर्थ के अनुसार सिंक्रोनाइज करके भवन का निर्माण करते हैं और उसके अनुसार हम अपने MAIN DOOR की entrance लगाते हैं तो वो हमें सदा शुभ फलदायी होती है। वो एक अलग विषय है, वो उसके लिए मैं आपको बाद में थोड़ा सा गाइड कर दूंगा कि डेट ऑफ बर्थ के अनुसार किस डायरेक्शन में हमें अपना मेन entrance या MAIN DOOR लगाना चाहिए। आशा करता हूँ आपको अब तक का vastu के विषय में जो जो मैंने बताया है वो नॉलेज आपके लिए यूज़फुल रही होगी। और आपको ये सब नॉलेज कैसी लगी कृपया आप मुझे कमेंट करके बताएं। और अगर आपको मेरा ये वीडियो vastu सीरीज़ अच्छा लगता है तो कृपया आप मेरे वीडियो को लाइक करें और यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। और आने वाले वीडियो में मैं आपको ड्राइंग रूम के विषय में बतलाऊंगा कि ड्राइंग रूम हमें किस डायरेक्शन में किस प्रकार बनाना चाहिए, जिससे कि entrance से एंटर होने के बाद हमें अपने घर में सुख और शांति का आनंद महसूस दे। नमस्कार।